तो हम लोग बात करने जा रहे हैं मुख्यमंत्री अभ्युदय या टैबलेट योजना के बारे में, जिसमें स्मार्टफोन भी आपको मिलना है। तो एक आदेश जारी हो गया है जिसमें टैबलेट और स्मार्टफोन किसे दिया जाएगा ये निर्धारित कर दिया गया है। शुरू से ही जब से टैबलेट या स्मार्टफोन का नाम आया है तब से लोग पूछते रहते हैं कि सर किसे टैबलेट मिलेगा, किसे स्मार्टफोन मिलेगा। अभी तक तो ये निर्णय नहीं लिया गया था किसे दिया जाएगा, लेकिन अब यह निर्णय ले लिया गया है कि किसे टैबलेट दिया जाए और किसे स्मार्टफोन दिया जाए, उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही टैबलेट कितने पैसे तक का होगा और स्मार्टफोन कितने पैसे तक का, यानी कितने कीमत तक का कैंडिडेट्स को दिया जाएगा, उसके बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो दुख भरी खबर है उन सभी अभ्यर्थियों के लिए जो लोग टेक्निकल एजुकेशन नहीं ले रहे हैं, क्योंकि ऐसे लोगों को टैबलेट नहीं मिलना है। ठीक है, साफ-साफ लिखा है तकनीकी छात्रों को मिलेगा टैबलेट और जितने सामान्य स्नातक के या अन्य ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन अन्य चीज़ों को कर रहे हैं उन्हें स्मार्टफोन दिया जाएगा। जबकि सारे कैंडिडेट क्या चाह रहे हैं, 95% लोग चाह रहे हैं मुझे टैबलेट मिल जाए, और कुछ लोग ही चाह रहे होंगे जो स्मार्टफोन के लिए सोच रहे होंगे, क्योंकि लगभग लगभग ज़्यादा लोगों के पास स्मार्टफोन है, टैबलेट ज़्यादा लोगों के पास नहीं है। सबकी चाहत थी कि टैबलेट मिल जाए। ठीक है, अलग-अलग, अ, अंदाज़ा लगा रहे थे कैंडिडेट्स की इन कैंडिडेट को या आय प्रमाण पत्र में आय जिनका कम होगा अधिक होगा, इस तरह से कुछ डिटेल देख करके और स्मार्टफोन और टैबलेट का वितरण किया जाएगा। फिलहाल उन सारे कैंडिडेट पे पानी फिर गया है, उनके विचारों पर, उनके आशाओं पर, जिनका ये रूल जो है, रूल रेगुलेशन जो है उनके अकॉर्डिंग नहीं हो पाया। जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए था। हम साफ-साफ निंदा करते हैं ऐसे रूल रेगुलेशन की जिसमें केवल टेक्निकल, अ, रिलेटेड जो कैंडिडेट हैं उन्हें ही टैबलेट मिले, क्योंकि अन्य कैंडिडेट को भी इसकी बहुत ज़रूरत थी जो कि नहीं की जा रही है, और ऐसा उन्हें की-, किया जाना चाहिए और इसको बदला जाना चाहिए इस नियम को, और टैबलेट ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को दिया जाना चाहिए, या 50-50 ही कर दें तो भी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। साफ-साफ बाहर कर देना ये सही नहीं है। तो फिलहाल बात करते हैं कितने रुपए का स्मार्टफोन, कितने रुपए का टैबलेट होगा। तो लगभग लगभग रेट देखें तो आसपास ही है, दस हज़ार आठ सौ रुपये का मोबाइल यानी स्मार्टफोन और बारह हज़ार सात सौ रुपये का टैबलेट जो है दिया जाएगा। टैबलेट का दाम ज़्यादा था पहले, घटा करके इसको थोड़ा कम कर दिया गया है। फिलहाल आगे देखते हैं इस, अ, टैबलेट और किन्हें किन्हें मिलेगा। तो तकनीकी शिक्षा के तहत जो अध्ययन कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए जो डिप्लोमा कर रहे हैं, आईटीआई कर रहे हैं, राजकीय निजी मेडिकल कॉलेज में, डेंटल कॉलेज में है, एमबीबीएस, एमएस कर रहे हैं, एमडी कर रहे हैं, बीडीएस कर रहे हैं, ठीक है, ऐसे लोगों को टैबलेट मिलेगा। और मान के चलिए जो लोग हाई हायर एजुकेशन कर रहे होते हैं उनके पास मान के चलिए मैक्सिमम लोगों के पास टैबलेट और लैपटॉप या लैपटॉप टैबलेट दोनों ही होता है, स्मार्टफोन तो होता ही होता है। तो ऐसे में यह किसे दिया जाना चाहिए, ये लोगों को सोचा जाना चाहिए था। ठीक है, फिलहाल अन्य लोग जो इसमें कंपनियां इसमें पार्टिसिपेट की हैं, जैसे सैमसंग, एसर, लावा, ये सारी कंपनियां जो हैं इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। सैमसंग भी है, ठीक है, बड़ी-बड़ी कंपनियां इसमें आई हुई हैं। कंपनियों के द्वारा जो, अ, आपूर्ति की जा रही है, ऐसे में देखा जाए तो दस हज़ार सात सौ का जो स्मार्टफोन है और बारह हज़ार सात सौ का दर से जो टैबलेट है आपूर्ति किया जा रहा है। ठीक है, ये सरकारी रेट है, प्राइवेट रेट हो सकता है कम ही मिले आपको जब आप खरीदने जाएं, उसकी जो फैसिलिटी देखें अभी क्या-क्या उसके अंदर देंगे। चार जी बी रैम से दो जी बी रैम आया था, अब घट करके कितना हो जाएगा कोई आइडिया नहीं है। आप समझ लीजिए अगर दो जी बी रैम का मोबाइल दे देंगे तो इस समय मैक्सिमम लोगों के पास, किसी के पास दो जी बी रैम का मोबाइल बचा नहीं होगा। मान के चलिए 99% लोगों के पास नहीं होगा दो जी बी रैम का मोबाइल।
कितना भी कोई ओल्ड चला रहा होगा, इसमें तीन जी बी रैम का मोबाइल लोग यूज़ कर रहे होंगे, मैक्सिमम चार जी बी, छः जी बी, आठ जी बी लोग यूज़ करते हैं। कॉमनली लोग चार जी बी रैम का मोबाइल यूज़ कर रहे हैं। सोचिए तीन जी बी तो पुराना हो चुका है, वहीं दो जी बी रैम का अगर ये मोबाइल दे देते हैं तो क्या ही चलेगा वो, ठीक है। तो ऐसे में यदि वही दो जी बी का रैम का अगर मोबाइल दे रहे हैं या या टैबलेट दे रहे हैं और उसी के साथ साथ प्रोसेसर अगर अच्छा दे देते हैं, लेटेस्ट प्रोसेसर, तो काफ़ी बढ़िया रहेगा, थोड़ा बहुत काम चलता रहेगा। फिलहाल इन्हें चार जी बी का रैम का स्मार्टफोन और टैबलेट दिया जाना चाहिए, ऐसा लोगों को करना चाहिए। फिलहाल आगे क्या करते हैं, अभी तो चार जी बी का कहीं कोई बात नहीं है, चार जी बी शुरू में था, घटा करके उसे दो जी बी कर दिया, अभी देखिए बढ़ते बढ़ते कितना घटाते हैं। तो इस तरह से ये जानकारी आपके सामने आती है और लास्ट में भी जब तक मिल ना जाए तब तक देखिए क्या क्या इसमें फैसिलिटीज़ वगैरह कम होंगी। फिलहाल आप कंफर्म हो गए होंगे कि केवल टेक्निकल एजुकेशन वालों को ही टैबलेट मिलेगा और स्मार्टफोन जो है अन्य लोगों को दिया जाएगा, जो कि उचित नहीं है। इसे बदला जाना चाहिए। अगर कोई जिम्मेदार इस वीडियो को देख रहा हो तो प्लीज़ इसको बदल दीजिए आप, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट उनके आशाओं पानी फिरेगा जो लोग टैबलेट के इंतज़ार में हैं, परेशान हैं, वेट कर रहे हैं और उनके पास एक टैबलेट होता तो अपने एजुकेशन को वह हायर तक ले जाते हैं। जो पहले से ही हायर पे है उनके पास ऑलरेडी मैक्सिमम लोगों के पास होगा, जिनके पास नहीं है वही पता करके दे देते तो बढ़िया रहता है। तो फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। कुछ और पूछना हो कमेंट बॉक्स पूछ लीजिएगा। धन्यवाद।